Hello friend, welcome to my channel. आज हम Bubble Cap tray के बारे में बात करेंगे। distillation कॉलम में डिफरेंट टाइप के ट्रेज होते हैं, जैसे sieve tray, bubble cap tray and valve tray. तो आज हम Bubble Cap tray के बारे में बात करेंगे। Seive tray के ऊपर मैंने ऑलरेडी video बना चुके हैं, तो आप आप जा कर के प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं Bubble Cap tray. तो Bubble Cap tray होता क्या है उसको आज हम जानेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे लिखा है bubble cap tray. Bubble cap tray offer the distinct advantage to handle very wide range of liquid and gas flow rate. जो Bubble Cap tray होता है फ्रेंड, वो Seive tray के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करता है, ठीक है। और ये बहुत ही ज़्यादा वाइड रेंज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इसको अच्छी तरीके से इसको समझेंगे। In case of the bubble cap tray, gas या vapour flow through a chimney और राइज़र। अब देखिए, इस यहाँ पे मैंने ये बनाया है डायग्राम, ये Bubble Cap tray का डायग्राम है। इसमें हम समझते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। देखिए, ये हमारा वेपर है। ये जो वेपर है, वेपर बॉटम टू टॉप जाएगा, ठीक है, और लिक्विड जो होता है हमारा टॉप टू बॉटम आता है। यहाँ से जो वेपर जाएगा हमारा, इसे ये होता है हमारा राइज़र। जब हमारा वेपर ऊपर की ओर निकलेगा तो कैप के हो, कैप के होते हुए ये डा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आती है। जब डाउन डायरेक्शन में आता है तो यहाँ पे एक स्लोट होता है, ठीक है। ये जो स्लोट होता है ये डिफरेंट डिफरेंट शेप में होता है, जैसे सर्कुलर, रेक्टेंगुलर, ट्रेपेजॉइडल शेप में होता है, ठीक है। तो जब यहाँ पर जब ये जब जिस टाइम ये एरिया ये कवर कर रहा होता है तो यहाँ तक आते आते ये जो हमारा वेपर है ये गैस बन, लिक्विड बन चुका होता है, ठीक है। और यहाँ से जो गैस है हमारा बाहर निकल जाता है। और इसी तरीके से ये जो हमारा Bubble Cap tray है ये काम करता है। ये कैप होता है हमारा, यहाँ पे ये स्लोट होता है, ठीक है, स्लोट होता है। इन दोनों के बीच की दूरी ये स्लोट होता है जहाँ से गैस जो है हमारा बाहर निकलता है और यहाँ पे लिक्विड्स होते हैं, ठीक है। तो अब मैंने इसको इसी चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा है, तो इसको हम एक बार फिर से समझ लेते हैं। मैंने बोला कि in case of bubble cap tray gas vapour flow through the chimney और राइज़र, मतलब कि जो आ, हमारे वेपर्स होते हैं वो राइज़र के थ्रू ऊपर की ओर जाते हैं। अंडर कैप, कैप के अंदर मूव्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में होते हैं, मतलब कि ये जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव होते हैं, ठीक है। डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव होने के बाद ये क्या होता है, कैप, फाइनली क्या होता है, bubble into a pool liquid, ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। इतना आ, जो एरिया होता है ये कवर होते होते ये लिक्विड बन जाता है, ठीक है, ये कंडेंस हो जाता है, कुछ पोर्शन कंडेंस होता है और बाकी वेपर्स रहते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये स्लोट्स के थ्रू ये बाहर निकल जाते हैं। The slot में be circular, rectangular, trapezoidal in shape में होता है, ठीक है। It prevent the liquid drainage through the through the gas passage at low gas rate, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि ये लिक्विड को आने से रोकता है, क्योंकि जब यहाँ से vapour high speed flow rate में जाएगा तो यहाँ से गैस निकलेगी स्पीड में, तो ये जो पोर्शन होता है ये, ये लिक्विड होते हैं, लिक्विड इसके अंदर आने से इसको ये प्रिवेंट करता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से ये गैस जो है वो हाई स्पीड में बाहर निकलती है। इसमें एक चीज़ और हमें जानना है, चलिए अब हम इसके एडवांटेज की बात करते हैं। Very less probability of weeping. अब देखिए फ्रेंड, इसमें वीपिंग बहुत ही कम चांस होते हैं। क्यों? वीपिंग कब होती है? जब फ्लो रेट लिक्विड की बहुत ज़्यादा हो जाए और गैस का बहुत कम हो जाए, तो जब ऊपर से लिक्विड हमारा आएगा तो ये सीधा कैप के ऊपर गिरेगा, जो कि इसको प्रिवेंट करेगा, ठीक है। तो ये हमारा एक एडवांटेज हो गया। एक्सीलेंट वेपर गैस मिक्सिंग होता है, इन दोनों के बीच में लिक्विड वेपर गैस मतलब जो गैस होती है इसकी मिक्सिंग जो है बहुत अच्छी तरीके से होती है लिक्विड और गैस की। तीसरा है operate both high and low liquid flow rate. Flow rate अगर जो हाई हो या लो हो इस पर इफेक्ट ज़्यादा नहीं पड़ता है, क्योंकि ये जो कैप है ये इसको कवर करके अच्छी तरीके इसको प्रोटेक्ट करता है। चलिए अब इसका डिसएडवांटेज के बारे में बात करते हैं। इसकी जो कॉस्ट होती है फ्रेंड, ये हाई कॉस्ट होती है, ऑलमोस्ट डबल होती है Seive tray की। हाई प्रेशर ड्रॉप इसमें बनता है, ठीक है, क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड होता है कैप के अंदर से निकल के जाना गैस में, तो प्रेशर ड्रॉप जो है वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। कोरोजन होने के इसमें चांस होता है और फॉलिंग होती है। सॉलिड डिपॉजिट होते हैं जिसको स्केलिंग कहते कहते हैं, जो सॉलिड डिपॉजिट हो जाते हैं हमारे आ, इस ट्रेज के ऊपर, तो उसे हम क्या कहते हैं, solid deposit. I hope friend आपको ये video समझ में आया हो। कोई भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और नेक्स्ट video हम वेल्व ट्रे के बारे में बात करेंगे, ओके। और सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें फ्रेंड। चलो बाय।